गुड इवनिंग बच्चों। तो चैप्टर नंबर फाइव हम पढ़ रहे थे fundamental unit of life. Cell के बारे में हमने पढ़ा, सेल की खोज किसने की, सेल के पार्ट्स के बारे में हमने पढ़ा, सेल के different parts, main three parts हैं देखो कौन कौन से। कोशिका झिल्ली, ये बाहर की कवरिंग जिसको कोशिका झिल्ली कहते हैं। कोशिका द्रव जिसके अंदर ये लिक्विड जैसा है। न्यूक्लियस ये है जिसके अंदर ये धागे की तरह की संरचनाएँ दिख रही हैं। तो तीन पार्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि मेन तीन पार्ट्स होते हैं। वैसे तो सेल की ये संरचना हमने बनाया, ऐसा ही नहीं होता सेल। सेल देखो ऐसा भी हो सकता है, सेल देखो ऐसा भी हो सकता है, सेल ऐसा भी हो सकता है। अगर हम रक्त के लाल रक्त कोशिकाओं को देखें तो इस तरह का सेल होता है। मसल्स को देखें तो कुछ ऐसे भी होते हैं। हमारे न्यूरॉन को देखें तो ऐसा होता है। ये डिपेंड करता है कि उसका काम क्या है, ठीक है। काम के आधार पर उसकी संरचना होती है। तो जैसा काम होगा उसी हिसाब से उसकी संरचना होगी। जैसे न्यूरॉन ने मैसेज एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना है तो लंबा होता है और शाखान्वित होता है, ब्रांच्ड होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमने पढ़ा था कि जो कोशिका के मेन पार्ट है ना, पहले कोशिका झिल्ली है, ये कोशिका झिल्ली को हम वर्णात्मक परागम्य कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये कुछ पदार्थों को अपने में से होकर अंदर बाहर आने जाने देती है, सभी पदार्थों को नहीं आने जाने देती, कुछ पदार्थों को जो चाहिए इसको अंदर, उसको अंदर लाएगी, जो अंदर नहीं चाहिए उसको बाहर भेजेगी। लेकिन साथ ही कुछ पदार्थों की आवाजाही अंदर बाहर आने जाने देती है और कुछ पदार्थों की गति को रोक देती है, नहीं आने जाने देती, ना अंदर आने जा, जा अंदर जाने देगी, ना अंदर से बाहर जाने देगी। कुछ पदार्थ ऐसे हैं उनको रोक देगी। तो इसलिए हम इसको वर्णात्मक परागम्य कह रहे हैं, क्योंकि ये सिलेक्ट करके सब्सटेंसेस को आने जाने देती है, बाकियों को रोक देती है, बाकी पदार्थों की गति को रोक देती है। ये याद करना प्रश्न अच्छे से, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा, कोशिका झिल्ली है, साइटोप्लाज्म है और न्यूक्लियस है, तीन मेन पार्ट है। ये बाहर की कवरिंग झिल्ली, इसके अंदर ये द्रव, कोशिका द्रव और उसके अंदर ये केंद्रक, तीन मेन पार्ट, ठीक है। उसके बाद सिलेक्टिवली परमिएबल हमने पढ़ लिया। क्यों कहा झिल्ली को सिलेक्टिवली परमिएबल क्यों कहा, ये हमने समझ लिया। अब देखिए, परागम्य है तो कुछ चीजों को अंदर बाहर आने जाने देती है, कुछ चीजें कोशिका के अंदर आ रही हैं, कुछ अंदर से बाहर जा रही हैं। एग्जाम्पल लेते हैं ऑक्सीजन का। बाहर एयर में या ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है तो उच्च मात्रा से ही निम्न मात्रा की हो जाएगी। ऑक्सीजन सेल के अंदर कम है, लेकिन चाहिए सेल को ऑक्सीजन ऊर्जा के लिए, तो ऑक्सीजन बाहर से अंदर आएगी, बाहर अपनी ज्यादा मात्रा से अंदर कम मात्रा की हो जाएगी। अब ऑक्सीजन यहाँ यूज हो गई, तो ऑक्सीजन यूज़ होने के बाद ऊर्जा बनी और कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। तो कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है तो सेल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है, बढ़ रही है। बाहर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम है तो कार्बन डाइऑक्साइड अपनी उच्च मात्रा मात्रा से निम्न मात्रा की ओर जाएगी, यानी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर चली जाएगी, ठीक है। तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड सेल के अंदर बाहर जा रहे हैं उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं विसरण। विसरण, डिफ्यूजन, याद रखना डिफ्यूजन क्या होता है। जब पदार्थ अपनी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जाता है, इस प्रक्रम को डिफ्यूजन यानी विसरण कहते हैं। पानी भी ऐसे ही जाएगा उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, लेकिन पानी को अपनी उच्च सांद्रता से अगर निम्न सांद्रता की ओर जाना है, देखो पानी को अगर उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जाना है तो झिल्ली की आवश्यकता है। देखो इसको, इस प्रकार की विसरण प्रक्रिया को हम परासरण कहते हैं। इसको झिल्ली जरूरी है। ऑक्सीजन ने अगर जाना है, कार्बन डाइऑक्साइड ने अगर जाना है अपनी उच्च मात्रा से निम्न की ओर ना, तो वो बिना झिल्ली के भी ऐसे ही जाएगा और झिल्ली होने के बाद भी ऐसे ही जाएगा, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर। लेकिन जल कभी भी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर नहीं जाएगा, अगर झिल्ली होगी तभी जाएगा उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर। तो इस प्रकार के जल के आवागमन को कोशिका के अंदर परासरण कहते हैं और गैसेज के आवागमन को विसरण कहते हैं, ठीक है। इसके बाद हमने एक और चीज पढ़ी थी कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है, कोशिका झिल्ली है, ये लिपिड और प्रोटीन से बनी होती है। किससे बनी है? लिपिड्स और प्रोटीन से बनी होती है। ये प्रश्न आता है बहुत बारी, कोशिका झिल्ली किससे बनी होती है। और ये भी हमने पढ़ा है कि जो जंतु की कोशिका है उसमें तो कोशिका झिल्ली ही है, लेकिन पौधों की जो कोशिका है, प्रकृति ने उनको एक अतिरिक्त आवरण दे रखा है, एक एक्स्ट्रा आवरण दे रखा है, और ये कठोर आवरण है। इसको झिल्ली के बाहर के इस आवरण को हम भित्ति कहते हैं, भित्ति, सेल वॉल, कोशिका भित्ति, सेल वॉल। और ये किसकी कोशिकाओं में होती है? प्लांट की कोशिकाओं में, याद रहना चाहिए आपको। प्लांट सेल में ही कोशिका भित्ति है, जंतु कोशिका में नहीं होती। और ये भित्ति किससे बनी है? एक कार्बोहाइड्रेट है जिसका नाम है सेल्यूलोज, सेल्यूलोज की बनी होती है। झिल्ली बनी है लिपिड और प्रोटीन की, और भित्ति बनी है सेलुलोज की। ये याद करना है आपने अच्छे से, बहुत अच्छे से याद करना है, क्योंकि बहुत बार ये प्रश्न पूछे जाते हैं। भित्ति प्लांट सेल में होती है, एनिमल सेल में नहीं होती। और ये भित्ति किससे बनी है? सेलुलोज से, ये भी याद करना है, ठीक है। ये सबको याद होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। इतना याद करो अच्छे से और समझो, उसके बाद अगला बाद में पढ़ेंगे हम, पहले इसको अच्छे से समझ लो। Okay, thank you.